जय श्री महाकाल, यही रात अंतिम, यही रात भारी, बस एक रात की है सारी कहानी। रामायण का यह प्रसिद्ध गीत तो आप सभी को ध्यान होगा और वास्तविकता में आज की रात ही अंतिम है और आज की रात ही निर्णायक है। आज की रात यह तय करेगी कि आगामी पाँच वर्ष मध्य प्रदेश किस दिशा में दौड़ेगा। वर्तमान में मध्य प्रदेश एक विकासशील प्रदेश के रूप में हम देखते हैं। किस प्रकार से मध्य प्रदेश के अंदर महाकाल लोक और आदि जो तीन चार लोक बनने वाले हैं, जैसे कि ओमकारेश्वर में देवी लोक बनने वाला है, देवास के अंदर, इसके अलावा सलकनपुर में, छिंदवाड़ा में, इन सभी के कारण मध्य प्रदेश का जो पर्यटन का ग्राफ है वो बहुत ऊपर तक जा चुका है। यदि वर्तमान सरकार गिर जाती है तो आप मान करके चलें कि जिस प्रकार से वर्तमान सरकार के द्वारा यह जो कार्य किए जा रहे हैं वह निश्चित रूप से बाधित हो जाएँगे। देखिए, किसी भी विधायक के साथ में या वर्तमान मुख्यमंत्री के साथ में आपके और हमारे असहमति होना बहुत लाजमी है, किसी प्रकार से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। मैं स्वयं भी शिवराज जी के आ, कई नीतियों से आ, बहुत विरोध में रहा और कई बार मैंने मुखर होकर के उनकी आलोचनाएँ भी करी हैं। पर हमको ये बात भी समझना पड़ेगी कि किस प्रकार से मध्य प्रदेश जब उनको मिला था तब यहाँ पर सड़कें भी अच्छी हुआ नहीं करती थी और आज यहाँ पर मेट्रो ट्रेन दौड़ रही है। पर्यटन के क्षेत्र में आज हम पूरे राष्ट्र के अग्रणीय प्रदेश के रूप में स्थापित हो रहे हैं। और साथ ही साथ हमको ये भी देखना पड़ेगा कि एक तरफ वो पार्टी है जो कि राष्ट्रहित योजनाओं को लेकर के आती है, जो कि 370 को हटाती है, जो कि एनआरसी लेकर के आती है, जो कि अयोध्या जी के राम मंदिर को लेकर के आती है, और एक तरफ वो पार्टी है जो कि जगह-जगह शाहीन बाग बना देती है, जो कि किसी एक धर्म विशेष को सहायता प्रदान करने के लिए किसी भी स्तर तक चली जाती है। हमको ये तय करना पड़ेगा कि हम किस विचारधारा के साथ खड़े हुए हैं। हमारे व्यक्तिगत मतभेद हो सकते हैं और वर्तमान अगर प्रदेश सरकार हार जाती है, यदि शिवराज जी हार जाते हैं, यदि कोई विधायक हार जाता है, तो आप मान करके चलिए कि उनके व्यक्तिगत जीवन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला, उनको मिलने वाली सुविधा जस की तस रहने वाली है। उनके पास ना धन की कमी होने वाली है, ना बल की कमी होने वाली है, ना किसी प्रकार के मान सम्मान की कमी होने वाली है। असर आएगा आपके और हमारे व्यक्तिगत जीवन पर। और अभी जो वर्तमान सरकार के द्वारा जो भी योजनाएँ लागू हैं, जो कि एक प्लान बना हुआ है पांच साल का, यदि वो कंप्लीट हो जाता है सरकार के रहते हुए, तो निश्चित रूप से मध्य प्रदेश ना सिर्फ विकासशील अपितु विकसित प्रदेश के रूप में स्थापित हो जाएगा। मित्रों, आने वाले पांच साल बाद चाहे जिसकी सरकार आए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, फिर चाहे कांग्रेस आ जाए, आम आदमी पार्टी आ जाए, चाहे जो आ जाए, पर एक बार इस प्रदेश को पुनः बीजेपी की सरकार की आवश्यकता है। यह अब बीजेपी की आवश्यकता नहीं बची कि वो जीतें, अपितु यह हमारी व्यक्तिगत आवश्यकता हो गई है कि एक बार इनको पुनः जिताना ही पड़ेगा।
तो मेरा आपसे निवेदन है कि आप कृपया करके इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक जरूर पहुंचाएं। अगर कोई एक सीट ऐसी है जो दो तीन सौ वोटों से हार रहे हैं, अगर हमारे इस प्रयास से अगर वो सीट जीत में पर-, कनिव-, परिवर्तित हो जाती है तो निश्चित रूप से हमारी एक सामाजिक जिम्मेदारी की प्रतिपूर्ति भी हो जाएगी। तो आप कृपया इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं। कल मतदान आवश्यक रूप से करें और सही पार्टी को ही करें। जय श्री महाकाल। सभी को आगामी इस महापर्व की, इस मतदान पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय श्री महाकाल।